दोस्तों स्वागता आपका हमारे चैनल VS Farming पे आज हम आया निखिल नहरा जी के पास और इन्होंने यहाँ पे बायो फ्लोक में काम कर रखा है आप देख सकते हैं यह यहाँ पे तीन टैंक बने हुए इनके पास और इन्होंने यह घर से ही क्यों शुरुआत करी आज सब्सक्राइब आपको सारी जानकारी दूँगा एसे लेकर जैड तक की निखिल जी स्वागता आपका हमारे चैनल पर तो भाई यह वाला आईडिया कैसे आया दिमाग में के मचली का काम करेंगे मैं जैसे ग्रेडुएशन मैंने कंप्लीट की थी उसके बाद मैंने जो है जौब में कभी मन नी था तो मुझे लगा कि खुद कई काम करें तो मैं ऐसे ही सच कर रहा था काफी कीज़े तो फिर मैंने एक पाम था उसमें मैंने विजीट किया तो मैंने वहां पर देखा कि प ची काफी की होते हैरेस भी डर भी होता यूजड़ा है और पांड कुल्चर जा लेकिन पांड couple क्ल्चर क्या है कि थोड़ा बड़ अ उसके लिए लेवलrow ब्लाक जा था हुझे फिर मेंने और वायफ़लॉक दोगोstar किया तो बभॉक में कि लिए किना억 मार्विक्श अब्स इस काम को ज्यादा बड़े लेवल से शुरुवात ना करें क्योंकि जब तक आप किसी काम के एक्सपर्ट नहीं बन जाते उसके कोई प्रोज एंड कौन से नहीं जान पाते तब तक बड़े लेवल में हाट नहीं डालना चाहिए तो निखिल जी ने जैसे किया है छोटे है जिसमें क्या है कि मोटर है डाइफ्रॉम पंप हैं और जिसमें फीड होता है सीड होता है सारी जो कौस्टिंग आई है और उपर शेड है जो है यह सब कुछ अकर लगाया जाए तो तू लैक के आसपास मेरा खर्चा हुआ है इसमें और शेड का जैसे तीस हजार बैठता है क्योंकि पर लीटर अगर आप सोचें तो पर लीटर के हिसाफ सेगर आप लगाते हैं तो खर्चा जादा आता छोटे काम में अगर आप बड़ा काम करेंगे तो पर लीटर आप 6 रुपीज के आसपास बैठेगा यह जैसे 10,000 टैंग है 10,000 लीटर का आप यह मिनिमम होता आप इससे बड़ा भी बना सकते हैं छोटा ना बनाएं छोटे में क्या होता कि ग्रोथ कम आती है इसलिए पॉंड कल्चर इससे ज्यादा बैटर है ग्रोथ के लिए इसमें ग्रोथ कम आती है क्योंकि स्पेस कम होता है तो 10,000 लीटर का यह टैंग है और अगर आप 10,000 क्योंकि उसमें फिर टाइम भी एक्पेंड हो जाता है और यह मिनिमम है कि आप 10,000 टैंक ही बनाएं इससे कम ना बनाएं इससे ज्यादा आप 20,000 लीटर का बना सकते हैं लेकिन 10,000 से कम ना बनाएं वरना ग्रोथ का इशू आएगा ही आएगा जो इनका साइज है वो क्या स ख्यादा आप 15,000 लीटर पानी आराम से आजाता है और इसमें आपने अपने मचलिया डाल रखी हैं वो कितने मचलिया हैं इसके अंदर मैंने क्या है कि हमने पहले बार रही प्राव तो इसमें हमारा सीड जो ज़गा थोड़ा ज़ादा आ गया था वैसे हम इसमें कैट फि तो मेरे पास जो भी है मेरे पास इसमें 4,000 हैं क्योंकि फर्स टाइम था तो हमारे पास सीड थोड़ा ज्यादा आ गया था वरना आप 800 पीस ही डालें उससे ज्यादा ना डालें इसमें और जो पंगेशियस होती है पंगेशियस आप 1000 एक टैंग में डाल सकते हैं 10,000 लिटर क इसमें भी ग्रोथ का इशू आएगा और कैट फिश आप इसमें ज्यादा अच्छे से कर सकते हैं ऐस कंपेर टू कार्प के लिए पॉंडी अच्छा है क्योंकि उसके लिए इस पेस ज्यादा चाहिए और जो इसमें यह आपने पाइप लगा रखे हैं ठीक है ओक्सिजिन यह तो यह दो टाइप के अपने लगा रखे हैं दो टाइप के इसलिए आउ में दिखा देता हूं जो यह बड़े वाले पाइप है यह रिंग लॉवर के लिए है ताकि अच्छा रहे अगर अमर पाइप उपर आएंगे तो इस बात दिखा देंगे आपको कि अच्छा रहे है यह बड़े वाले पाइप जो है यह रूट उस रूर के हैं और यह चोटे पाइप जोह है नाज जासा हमारा backup नहीं रहता लाइट चली जाती है तो यह इनवेटर से भी चल सकता डाइफ्रोम पंप और जो यह बड़े वाले पाइप है यह रूट ब्लोवर है और यह लाइट से ही चलेगा इनवेटर से यह नहीं चलेगा या फिर आपको जनरेटर इसके लिए रखना पड़ेगा तो इसलिए दो पाइप हैं और यह oxygen के लिए होता है कुछ लोगों का question होता है कि पॉंड में oxygen की जरूत क्यों नहीं पड़ती पॉंड में इसलिए जरूत नहीं पड़ती है और production कम होती है इसमें क्या है कि space कम है और आपने seat जादा डाला हुआ है तो इसलिए आपको इसमे में requirement नहीं होती क्योंकि आप पांच एकड के पॉंड में पांच बीगे के पॉंड में आप अगर पंगेशे जालते हैं तो 10 तन के आसपास आप production ले सकते हैं और 1 kg के आसपास आप उसमें harvest कर लेंगे तो उसमें आप कम से कम 10,000 पीस जा लेंगे ठीक है तो वहां पे क्या ह किभल पांच पानी है पूरा पानी चेंजु भी करना पड़ता है टाइम थृक है तो पानी तो लेकिप करना पड़ता है टंप परसेंट लेकिन वीक में तकान डे कर दो तो यह बताओ जैसे पानी है अभी देखने में थोड़ा एसा लग रहा है जैसे मिटी आला पानी हो नहीं यह पानी यह क्या कि यह फ्लॉक है और जो फ्लॉक है वो डिजोल हुआ हुआ डिजोल नहीं होता है थोड़ा अगर आप ऑक्सिजन को बंद कर देंगे थोड़ी देर के विज अलग हो जाए गा ओर पानी अलग हो जाए गा तो वही फ्लॉक है जो इसमें भूमता रहताः जिसको फिष्टित को फीड करणा ऑप जो फीड़ खंटी तो निखिल भाई जैसे अभी पानी गंदा नहीं है अभी आपका माल बिका तो है नहीं पर फिर भी आपकी क्या उम्मीद है जो इसमें मेरा अनुमान है मैं 400 किलो तक ही प्रोडक्शन लोगा एक टैंक से ज्यादा नहीं लोगा क्योंकि पहली बात तो यह कार्प है तो अगर 400 ग्राम का भी हो जाता है पीस तो मेरे को मार्केटेबल साइज होता है 400 ग्राम से आपकी बिक्नी स्टार्ट हो जाती है उसक चार्सो ग्राम के अवसको सेल कर दूंगा और मेरे पास सीड थोड़ा ज्यादा आ गया तो मुझे देखो दिक्कते आएंगी हो सकता है कि मैं 400 ग्राम के आपकाऊं 400 किलो साड़े 300 के अवसको से नहीं रह जाए क्योंकि फर्स्ट कल्चर है और मेरे पास सीड भी थोड़ा तो इसलिए थोड़ा हो सकता है कि वेट में थोड़ी प्रॉब्लम आ जाए कम आ जाए लेकिन हा मेरा 400 मेरा टारगेट है कि मैं 400 ग्राम के आसपास एक फिश का और एक हजाद पीस हैं तो यानि कि 400 किलो मैं इसको सेल कर दूँ एक टैंक से तो वो देखते हैं अब हर्वेस्टिंग पर कितना आता है वो तभी बता पाँ तो जैसे दो लाग रुपे इंवेस्ट हुए थे तो आउट पुट के ताइम पर तो जो आपका फिश है सीड और फीड आएगा वो तकरीबन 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 नब्यजार के असपास आएगा maximum इससे जदा नहीं आएगा और यह भी कार्प केट फिश पे कम आएगा तो जैसे कि मैं अभी बता रहा था कि इसमें मेरा नब्यजार के असपास खर्च आएगा और जो पहला इंवेस्टमेंट होत पहला हुँ आप इसमें केट फिश करें उसी की ग्रोथ अच्छी आती है कार्प की इसमें अच्छी नहीं आती है आप केट फिश करें केट फिश का FCR अगर 0.7 वी आएगा तो आपका जो इन्वेस्मेंट होगी वह बहुत कम हो जाएगी और अभी जैसे मैं बता रहा अब हाफ केजी फिश है और दो फिश जो हैं वह गालावं चया होता है जो काप का है पंगेकेशन का सुभी चला जाता यह अब ही जैसे कि लोगडाउन है तो थोड़ा आप समझ सकते हैं थोड़ा डाउन ही होगा तो 120 के आद यह अगर हम पकड़ें रेट को तो 140,000 के आसपास यह सेल हो जाएगी और इतना ही आपका याता है जो वन टाइम इंवेस्टमेंट है वो तो आपने कंस्ट्रक्शन कर ली वो तो कहीं जानी नहीं है वो तो इहीं पर रहना है तो हर बार ही आपको इतना ही हर बार हां और मैं कैटफिश का बता सकता हूं कैटफिश में अगर आप पंगेशियस इसमें डालते हैं जो एक टैंक से लगबग 15-16,000 आप इजीली बचा सकते हैं यह मैंने मिनिमम बताया मैक्सिमम नहीं क्योंकि परिबारी क्या होता है अगर हम मैक्सिमम बता देते हैं और चेंज करनी बड़ेगी वरना वो दिखत दे तो दोस्तों आज की वीडियो में यही सब बाते थी जो निकिल भाई ने डिटेल में कवर किया है अगर आपको वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो